स्कॉटलैंड ने जो पहले राउंड के मुकाबले थे बेहद अच्छा फॉर्म दिखाया था, तो लग रहा था कुछ कमाल करेंगे सुपर ट्वेल्व में, लेकिन उनके सामने आई एक बेहद खतरनाक अफगानिस्तान टीम। अपना पहला match T twenty world cup का खेल रहे थे। ना सिर्फ उन्होंने मैच जीता, 130 रनों से यह मुकाबला जीता। इस मैच पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे साथ जुड़ेंगे दीपदास गुप्ता। आप देख रहे हैं ESPNcricinfo T twenty time out presented by Koo. Deep, सबसे पहले बात तो करनी पड़ेगी, ऑल आउट हो गई है 60 रनों पे स्कॉटलैंड की टीम। 9 विकेट तो स्पिन गेंदबाजी चटका देते हैं। मुजीबुर रहमान जो उन 5 विकेट लेते हैं 20 रन देकर। राशिद खान ने सिर्फ 2.2 ओवर डाले हैं, उसमें भी वो 4 विकेट ले गए। हम कह रहे थे कि ये जो स्पिनर्स की तिकड़ी है परेशानी में डालेगी, बट इसका अनुमान तो शायद किसी ने नहीं लगाया होगा।
बिल्कुल, लेकिन पता है इसमें क्या है कि मुझे लग तो ये रहा था कि मुजीब और राशिद विकेट निकालेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है और मुश्किल होगा खासकर इस पिच के ऊपर।
हाँ।
हालांकि ये पिच पहले से बहुत बेहतर खेली है, पिछले जो पांच छह मैचेस से हम देख रहे हैं, पिछले एक महीने से जो देख रहे हैं उससे काफी बेहतर खेली है, लेकिन फिर भी सबसे बड़ा पॉजिटिव जो अफगानिस्तान के साथ है उनका उनकी बल्लेबाजी है। जो 190 रन बनाया उसमें क्या होता है कि आपको थोड़ा सा चांस ज्यादा लेना पड़ता है राशिद के खिलाफ, मुजीब के खिलाफ, तो वो जो उनका कद दुगना हो जाता है जब आप राशिद के खिलाफ और मुजीब के जैसे गेंदबाजों के खिलाफ आप आप चांस लेते हैं, आपको 8-10 रन बनाना है प्रति ओवर।
हाँ। हाँ।
तो मेरे ख्याल से जहां पे बहुत बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की और आप अपेक्षा भी करते हैं राशिद और मुजीब से, लेकिन मेरे ख्याल से मैच बनाया था बल्लेबाजों ने।
हाँ। हम्म, बल्लेबाजों पे हम आते हैं एक बार। स्कॉटलैंड के पहले बल्लेबाजों के बारे में बात कर लें। 4 बल्लेबाजों ने तो खाता भी नहीं खोला, तो एक तो चीज हुई ना, आप अग्रेसिव खेलने की कोशिश कर रहे हैं तो नहीं हो, लेकिन यहाँ तो अगर एक शब्द जहन में आता है तो वो क्लूलेस नजर आ रहे थे।
बिल्कुल, और देखिए अगर आप मुजीब को अब खेलते नहीं है और राशिद को आप पहले नहीं खेल चुके हैं तो जो खेल चुके हैं उनके लिए क्लूलेस हो जाता है कभी कभार कि भैया पढ़ने के बाद किस तरफ घूमेगी गेंद, और ये तो ऐसे आप प्लेयरों की बात कर रहे हैं जिन्होंने पहले शायद खेला भी ना इन दोनों को, तो बहुत मुश्किल काम है।
हाँ। हम्म। हाँ।
और सेकंड हाफ में हालांकि ड्यू आने तक तो मैच ही खत्म हो गया था, लेकिन फिर भी जिस तरीके से बॉलिंग की है और पढ़ना मुजीब और राशिद को भैया बहुत मुश्किल काम है, और जैसे मैंने कहा कि स्कॉटिश बल्लेबाजों के लिए तो बहुत ज्यादा।
हम्म, अब आप आते हैं अफगानिस्तान की बल्लेबाजी की तरफ, जिसके बारे में आपने जिक्र भी किया था कि उन्होंने मैच बना दिया, और इसके बारे में हम बात भी कर रहे हैं। ये जो 4 बल्लेबाज हैं ऊपर के, अगर आप देख लें नजीबुल्लाह ज़ादरान जो नीचे आते हैं, उससे पहले आपके गुरबाज नंबर 3 पर आते हैं, और ओपनर भी दोनों बहुत खतरनाक है। आगे भी ये खतरनाक हो सकती है बैटिंग ऑर्डर।
बिल्कुल, और मेरे ख्याल से रहमानुल्लाह गुरबाज के आने से एक काफ़ी फ़र्क पड़ा है, उन्नीस वर्षीय ही हैं और उनके पास जैसे जिस तरीके से आज की पारी उन्होंने खेली, शुरुआत में राना बॉल की खेल रहे थे, उसके बाद फिर बड़े शॉट खेले तो ये बताती है कि एकदम परफेक्ट नंबर तीन है उस बैटिंग ऑर्डर के लिए जहाँ पे आपके पास जजाई और शहजाद हैं जो पहली बॉल से बड़े शॉट खेलते हैं।
हाँ। हाँ।
तो आपके पास तीन नंबर पे एक ऐसा बल्लेबाज है जो टेक्निकली स्ट्रांग है, जिसके पास गियर्स हैं और फिर जादरान भी बड़े अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं।
हम्म।
तो ये ये बैटिंग उनका कमज़ोर पक्ष है, ये हम सब जानते हैं। मेरा तो पहले सी, सी, सी सॉरी टूर्नामेंट के पहले ये कहना था कि 140 भी अगर बना देते हैं तो बहुत है वो उस स्पिनर्स स्पिनिंग जो तिगड़ी है उनके लिए 140 बहुत है इन पिचेस पे।
हाँ।
लेकिन अब तो बैटिंग भी उतना ही लग रहा है कि 140 तो आराम से बना ही देगी।
इस बीच सवाल ये खड़ा होता है दीप की स्कॉटलैंड के जो स्ट्राइक गेंदबाज थे उनका क्या हुआ, क्योंकि हमने देखा पहले राउंड में काफी सफल साबित हुए। दूसरी बात यह कि हम जानते हैं कि ये सब काउंटी cricket खेलते हैं तो एक्सपीरियंस भी है। आज क्या कंडीशंस नहीं उनको भाव आई या फिर उसके अलावा जिस तरह से प्रदर्शन था बल्लेबाजों का वो ही बहुत काबिल तारीफ?
Uh, मेरे ख्याल से प्रदर्शन बल्लेबाजों का काबिल तारीफ़। दूसरी बात यह पिच बहुत बेहतर खेली। एक तो शारजा का पिच समझ में नहीं आ रहा 190 आज बन गए दूसरे मैचेस में 120 25 बनाने में हालत खराब हो जाती है लोगों की।
हम्म।
तो ये पिच भी बहुत बेहतर खेली। तो उस लिहाज से थोड़ा सा जैसे आपने कहा कंडीशन से वाकिफ नहीं है उतने ज़्यादा जो ये गेंदबाज हैं।
हाँ।
और ऊपर से अंडर प्रेशर जब होते हैं तो मुश्किल हो ही जाती है। अगर पिच अच्छा हो शारजा का मैदान फिर वैसे भी छोटा है तो छक्के भी लगते हैं। ऑन एन एवरेज अट्ठारह छक्के लगते हैं एक मैच में तो वो तो लगभग उतने तो पहली पारी में लग गए थे।
दीप, बहुत बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए। आप देख रहे थे ESPNcricinfo T twenty time out presented by Koo.